नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है डॉक्टर नीलम शर्मा, इस वीडियो में हम दिस्कस करेंगे की ओली तर्ब टैबलेट का उप्योग किन कंडीशन्स में किया जाता है, ओली तर्ब टैबलेट को कैसे लेना चाहिए, और ओली तर्ब टैबलेट की वज़े से क्या साइड इफेक्स हो सकते हैं, और यह भी डिस्कस करेंगे की ओली तर्ब टैबलेट को लेते समय क्या क्या सामधानिया रखनी चाहिए, ओली तर्ग एक ब्रैंड नेम है, ओली तर्ग टैबलेट के अंदर सॉल्ट कम्पोजिशन तर्बिनाफाइन 250 mg होता है, ओली तर्ग टैबलेट एक एंटी फंदल दवा है, ओली तर्ग टैबलेट का उप्योगत वचा पर या नाखुनों में फंदल इंफेक्शन होने पर किया दाध होना, वचा का पपड़ी बनकर उतरना, वचा में जखम होना और वचा का कुछ हिस्सा सफेद वन नर्म होना आदी लक्षन फंदल इंफेक्शन होने पर दिखाई देने लगते हैं, फंदल इंफेक्शन नाखुनों मुह और जांगु में भी हो सकता है, फंदल इंफ सेंट व्यक्तियों में ओलिटर टैबलेट की वजह से कुछ साइड इफेक्श हो सकते हैं, जैसे सिरदर्ध होना, दस्त होना, तवचा पर रैशेस होना, तवचा पर खुजली होना, लिवर में सूजन होना, मुह का स्वाद खराब होना, उल्ती आने का मन होना, पेट समेज भी हो सकता है, अब हम डिसकस करेंगे की ओलिटर टैबलेट को कैसे लेना रेक्मेंडेड होता है, ओलिटर टैबलेट को खाना खाने से पहले भी लिया जा सकता है, और खाना खाने के बाद भी लिया जा सकता है, आम तोर पर 12 साल से अधिक उम्र के ज्यादातर व्यक् की सलाह दे सकते हैं। ओलिटर्क टैबलेट की डोज उम्र, शरीर के वजन और बीमारी की गंभीरता के आधार पर कुछ व्यक्तियों में इससे अलग भी हो सकती है। इसलिए आपको ओलिटर्क टैबलेट को आपके डॉक्तर द्वारा बताई गई डोज में ही लेना चाहिए। दोस्तों अगर आपको वीडियो पसंद आ रहा है तो कृप्या वीडियो को लाइक करना वचैनल को सब्सक्राइब करना न भूले। अब हम डिसकस करेंगे कि ओलिटर्क टैबलेट को लंबे समय तक लेने से यानि लगातार एक साल या उससे अधिक समय तक लेने से मुह का स्वाद और शरीर की सूंगने की क्षमता स्थाई रूप से डैमेज हो सकती है। यदि किसी व्यक्ति को ओलिटर्क टैबलेट को लेते समय मुह का स्वाद और सुंगने की क्षमता ज्यादा प्रभावित होती है, तो ऐसे व्यक्तियों को O-LiTurk Tablet को डॉक्तर से सलाह लेकर तुरंथी बंद कर देना चाहिए. अगर किसी व्यक्ति को लिवर की कोई समस्या है, तो ऐसे व्यक्तिवों को इसके बारे में डॉक्टर को बताना चाहिए, क्योंकि O-Liter टैबलेट लिवर की समस्याओं को ज्यादा गंभीर बना सकती है। अभी इसके बारे में परियाप डेटा अवेलेबल नहीं है कि ओलिटर टेबलेट प्रेगनेंट महिनाओं और स्तनपान करा रही महिनाओं को लुक्सान पहुंचाती है या नहीं। इसलिए ज्यादातर डॉक्तर प्रेगनेंट महिलाओं और स्तनपान करा रही महिलाओं को ओलितर टैबलेट को न लेने की ही सलाह देते हैं। इसलिए प्रेगनेंट महिलाओं और स्तन्पान करा रही महिलाओं को ओलिटर टैबलेट को डॉक्तर की सलाह के बिना नहीं लेना चाहिए। वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद अगर आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज वीडियो को लाइक कर देना। चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अगर आपका ओलिटर टैबलेट से संबंधित कोई प्रश्न है तो आप कमेंट करके पुछ सकते हैं।